Cricket में अपने खेल से दुनिया को अपना दीवाना बना देने वाले खिलाड़ियों की कमी नहीं है, लेकिन अपने व्यक्तित्व और अपनी मुस्कान से सबको अपनी तरफ खींच लेने वाले खिलाड़ी कम ही हुए हैं। ऐसे ही होनहार और खूबसूरत व्यक्तित्व के धनी थे भारत के पूर्व तेज गेंदबाज Lakshmipathy Balaji. नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अनुराग सूर्यवंशी और आप देख रहे हैं narad tv की cricket श्रृंखला unsung heroes of Indian cricket. आज हम आपको Lakshmipathy Balaji के जीवन से जुड़े कुछ रोचक और अनछुए किस्सों के बारे में बताएंगे। बालाजी का जन्म सत्ताईस सितंबर उन्नीस सौ इक्यासी को तमिलनाडु के कांचीपुरम जिले के उठुकाडू नाम के एक गांव में हुआ था। बालाजी को बचपन से ही cricket का शौक था। इसी खेल के चलते एक बार बचपन में कुछ ऐसा हुआ जिससे उन्हें अपने दांतों का ऑपरेशन करवाना पड़ा। इसके बाद उनका चेहरा कुछ इस तरह दिखने लगा मानो वह हर समय मुस्कुरा रहे हों। बालाजी की यही मुस्कान उनकी पहचान बन गई। बालाजी ने साल दो हज़ार एक में तमिलनाडु के लिए घरेलू cricket खेलना शुरू किया और बहुत जल्द ही यानी कि साल दो हज़ार दो में ही भारतीय टीम में जगह बनाने में कामयाब हो गए और उन्होंने अपने करियर का पहला वनडे मैच अठारह नवंबर दो हज़ार दो को वेस्ट इंडीज के खिलाफ खेला। हालांकि इस मैच में बालाजी का प्रदर्शन कुछ खास नहीं रहा और उन्होंने चार ओवर में चौवालीस रन देकर कोई सफलता नहीं पाई, लेकिन उन्हें असली पहचान मिली साल दो हज़ार चार के भारत पाकिस्तान के दौरे पर। भारतीय टीम सौरव गांगुली की कप्तानी में सालों के बाद पाकिस्तान के दौरे पर जा रही थी और बालाजी भी इस ऐतिहासिक दौरे पर इस टीम का हिस्सा थे। इस दौरे पर जाने से पहले भारतीय टीम ने तत्कालीन प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी के साथ कुछ समय बिताया था और प्रधानमंत्री जी ने भारतीय टीम को तोहफे में एक बल्ला भी दिया था जिसमें लिखा था कि मैच ही नहीं दिल भी जीतिए। और भारतीय टीम ने जहां शानदार प्रदर्शन करते हुए मैच जीते तो बालाजी ने देशवासियों के ही नहीं बल्कि पाकिस्तानी लोगों का भी दिल जीत लिया। बालाजी की गेंदों में तो बहुत तेजी तो नहीं थी, लेकिन इसकी भरपाई वो अपनी गेंदों को विकेट के दोनों ओर शानदार ढंग से स्विंग कराकर पूरी कर लेते थे। पाकिस्तान के खिलाफ उन्होंने टूर पर बेहतरीन गेंदबाजी तो की ही, लेकिन असली मजा तो cricket के प्रेमियों को तब आया जब उन्होंने शोएब अख्तर की गेंद पर जबरदस्त छक्का जड़ा। पाकिस्तान के तेज गेंदबाज शोएब अख्तर की गेंद पर मारे गए लंबे छक्के को cricket प्रेमी कभी नहीं भूल पाएंगे। यह उस समय सबसे लंबे छक्कों में से एक था। खुद शोएब अख्तर भी कह चुके हैं कि बालाजी के उस शॉट को देखकर मैं हैरान रह गया था और कई दिनों तक उसके बारे में सोचता रहा था। कहा जाता है कि उस पाकिस्तानी दौरे पर बालाजी के प्रति दीवानगी का आलम यह था कि पाकिस्तानी लड़कियां भी उन्हें पोस्टर में अपने दिल का हाल लिख कर लाती थीं और उन्हें शादी के लिए प्रपोज कर रही थीं। भारत ने उस वनडे सीरीज में कब्जा कर लिया था और बालाजी ने लोगों का दिल जीत लिया। अब बात करते हैं बालाजी के पर्सनल जिंदगी की और आगे के करियर की। तो बालाजी भारतीय टीम के लिए बहुत अहम हिस्सा बन चुके थे और अच्छा प्रदर्शन कर रहे थे, लेकिन दो हज़ार पाँच में स्ट्रेस फ्रैक्चर की वजह से उन्हें टीम से बाहर जाना पड़ा और तीन साल तक उन्होंने जरा सी भी cricket नहीं खेली। लेकिन फिर भी उनके दिल में टीम में वापसी की आस बरकरार रही और साल दो हज़ार आठ में उन्होंने वापसी भी की। हालांकि बालाजी दोबारा अपनी वो चमक नहीं बिखेर सके। साल दो हज़ार तेरह में उन्होंने एक मॉडल प्रिया लथोर से शादी कर ली। इसी बीच बालाजी ipl में चेन्नई सुपर किंग्स टीम का हिस्सा बने और ipl में हैट्रिक बनाने वाले पहले गेंदबाज बने। दस मई दो हज़ार आठ को उन्होंने किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ यह उपलब्धि हासिल की थी। उस मैच में उन्होंने इरफान पठान, पीयूष चावला और वी आर बी सिंह को लगातार गेंदों पर आउट किया था। इस प्रदर्शन के बाद बालाजी एक बार फिर लोगों के दिलों में छा गए, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय cricket में वो कुछ खास नहीं कर पा रहे थे। यही कारण था कि उन्हें टीम से बाहर कर दिया गया। बालाजी ने आठ टेस्ट मैचों में सत्ताईस विकेट हासिल किए हैं, जिसमें उनका बेस्ट छिहत्तर रन पर पांच विकेट है। वहीं तीस वनडे मैचों में बालाजी ने चौंतीस विकेट हासिल किए हैं। वनडे में उनका बेस्ट अड़तालीस रन देकर चार विकेट है। उन्होंने पांच टी ट्वेंटी मैच भी खेले हैं, जिसमें उन्होंने दस विकेट लिए। भारत के लिए उन्होंने अपना आखिरी वनडे फरवरी दो हज़ार नौ में, जबकि आखिरी टी ट्वेंटी अक्टूबर दो हज़ार बारह में खेला था। टीम इंडिया के लिए साल दो हज़ार दो में डेब्यू करने वाले बालाजी का करियर चोट की वजह से काफी प्रभावित रहा और शायद यही वजह रही कि बालाजी भारत के लिए इतनी कम cricket खेल सके। हालांकि भारतीय टीम से बाहर होने के बाद भी वो ipl टीम में कई टीमों का अहम हिस्सा रहे और पहले तीन सालों में चेन्नई सुपर किंग्स की ओर से खेलने के बाद साल दो हज़ार ग्यारह से दो हज़ार तेरह तक कोलकाता नाइट राइडर्स के लिए खेले। साल दो हज़ार बारह में जब के के आर पहली बार ipl चैंपियन बना तो बालाजी की उसमें बहुत अहम भूमिका रही। इसके बाद साल दो हज़ार चौदह में बालाजी किंग्स इलेवन पंजाब के लिए खेले। बालाजी ने तिहत्तर ipl मैचों में छिहत्तर विकेट लिए हैं। इसके अलावा बालाजी ने एक सौ छह फर्स्ट क्लास मैचों में तीन सौ विकेट झटके हैं। बढ़ती उम्र और गेंदबाजी में खत्म होती धार के चलते बालाजी ने सितंबर दो हज़ार सोलह में cricket के सभी प्रारूपों से संन्यास ले लिया। हालांकि एक आसान क्विक आर्म एक्शन के साथ तेज गेंदें, क्विकर बाउंसर और यॉर्कर सभी फेंकने में माहिर, क्रीज के कोने से गेंद फेंकना, ये सभी बातें बालाजी के आखिरी मैच तक मौजूद रही। संन्यास लेने के बाद वे ipl में के के आर और घरेलू cricket में तमिलनाडु टीम के साथ बतौर गेंदबाजी कोच जुड़े रहे। संन्यास लेने के बाद बालाजी ने मीडिया से बात करते हुए कहा था कि मैं पूरी तरह से रिटायर नहीं हुआ हूं, मैं अभी भी टीम के स्टाफ का हिस्सा हूं, टीम के साथ मैं हर एक मैच में बना रहूंगा। साथ ही साथ बालाजी ने यह भी कहा कि cricket का खेल हमेशा मुझे कुछ न कुछ सिखाता रहता है और मैं हमेशा से ही अपने खेल के मजे लेता हूं। उनकी ये बात जाहिर करती है कि वो cricket से कितना प्यार करते हैं और यही कारण है कि छोटे से अंतर्राष्ट्रीय करियर के बावजूद बालाजी भारतीय cricket प्रेमी ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया के cricket प्रेमियों के दिल में हमेशा बने रहेंगे। narad tv की टीम बालाजी के उज्जवल भविष्य की कामना करती है। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आज का ये एपिसोड आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियोस और पुराने वीडियोस देखने को मिलते रहें। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नई कहानी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।